वेल्कम बेक टू माई चैनल स्वागत है आपका महालक्ष मेरियल किचन में आज हम बनाने जा रहें मेथी आलू की बहुत ही टेस्टी सब्जी तो आएए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं सबसे पहले मैं दिलिया है चार मेडियम साइज का आलू और इसके बड़े टुकडे की हैं यानि 2 टुकडे की हैं सिर्फ और फ्रेश में थी इसको मैंने दोख करके अच्छे से और बारी कट कर लिया है तो चलिए अभी सुरू करते हैं सबसे पहले एक पैन में तेल गरम किया है और उसमें हम फ्राइ करेंगे आलू इसको गोल्डन होने तक फ्राइ कर लेंगे अभी आलू गोल्डन फ्राइ हो चुके हैं इनको अभी हम निकाल लेते हैं अभी उसी ओयल में हम डालेंगे एक चम्मच जितना जीरा जीरा आरेट हो चुका है तो अभी हम इसी इस्टेस पर डाल देंगे दो मेडियम साइज का क्याज पेस्ट किया हुआ और इसको भून लेंगे अभी प्याज भून चुका है बहुत ही अच्छे से और इसे स्टेस पर हम डाल देंगे जिंजर गाली पेस्ट इसको भी भून लेंगे और अभी डालेंगे दो बड़े साइज का टमाटर प्यूरी त्रमाटर को भी अच्छे से भूनना है और अभी डाल देंगे कुछ मसाली एक पीश्पून जितना हल्दी पाउडर, एक पीश्पून जितना रेट चिली पाउडर, एक पीश्पून धनिया पाउडर और एक पीश्पून घरम मसाला, मसालो को अच्छे से भूनेंगे, और इसे ही डाल देंगे अभी दो प्रीन चिली स्लिट की हुए, और अभी डाल देंगे फ्राई किया हुआ आदू, थोड़ी यह मसालों के साथ में भूनेंगे इसको, मसाले और आलू अच्छे से भून चुके हैं, इसी स्टेस पे भी हम डाल देंगे मेथि, क्योंकि मेथि को गलने में बहुत जादा टाइम नहीं लगता है, मेथि को बहुत अच्छे से मिक्स कर दिया मैंनी, और इसी स्टेस पे भी डालूंगी, टेस्ट के कोड़िंग, मेथि आलू की सुच्जी में मेरे तरीके से बना रही हूँ, उमीद है आपको बहुत ही पसंद आने वाली है, मेथि भी अच्छे से बुन चुका है, तो इसी स्टेस पे हम डाल देंगे, हाफ कब जितना पान, अच्छे से मिक्स करेंगे, इसको, और इस पे लगा देंगे धकन, दो मिनट पकाएंगे, अभी दो मिनट हो चुके हैं, और हम चेक कर लेते हैं सबजी, सबजी बिल्कुल रेडी है, अभी हम गैस को करते हैं बन और इसको सर्व करते हैं, इसको सर्व करेंगे, एक छोटी सी सर्विंग पैंग है मेरे पास, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजबा बन करके तयार हुया है, यह रेसिपी आप जरूर ट्राइ करें, गार्निस करेंगे, थोड़े से धनिया से, और अधनिया से, थोड़ी सी फ्रेश क्रीम से, रेसिपी पसंद आए, तो मेरी वीडियो को लाइक करें, और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में,